C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा तीन की ध्वनि पुस्तक गणित का जादू, आठवां पाठ, कौन किससे भारी, पृष्ठ Sankhya 111। गुड़ और मूंगफली। शबनम को गुड़ और मूंगफली खाना अच्छा लगता है। एक दिन उसने एक Kilo गुड़ और एक Kilo मूंगफली खरीदी। तुम जानते हो कि एक किलोग्राम को Kilo भी लिखते हैं। इस पृष्ठ पर एक चित्र के माध्यम से एक गुड़ वाले को और एक मूंगफली बेचने वाली को दर्शाया गया है और बीच में एक बच्चे को दिखाया गया है जिसके एक हाथ में गुड़ की थैली और दूसरी में मूंगफली की थैली है। और वो लड़की कहती है, अरे मूंगफली गुड़ से काफी Zyada दिखती है। क्या मूंगफली सचमुच वजन में गुड़ से अधिक है या सिर्फ Zyada दिख रही है? चींटा बोला, अब अंदाजा लगाओ कि इनमें से किसके लिए Zyada बड़ी थैली चाहिए। एक, एक Kilo मक्के का पॉपकॉर्न या एक Kilo चीनी। दो, एक Kilo मटर या एक Kilo आलू। बाजार जाओ और देखो कि तुम्हारा अंदाजा कितना सही था। पृष्ठ Sankhya 112। कद्दू और टमाटर का पंगा। ये खेल का एक मैदान है जहां टमाटर रोज खेलने आते हैं। वो सी-सॉ झूले पर खेलना पसंद करते हैं। एक दिन जब वो खेल रहे थे, एक बड़ा सा कद्दू आया और झूले के एक किनारे पर बैठ गया। जब वो बहुत देर तक नहीं उठा, तब टमाटरों ने तय किया कि वो दूसरे सिरे पर चढ़कर कद्दू को ऊपर उठाएंगे ताकि वो गिर जाए। छोटे टमाटरों ने झूले के दूसरी तरफ चढ़ना शुरू किया। एक, दो, तीन, चार, पांच, पच्चीस, उफ! कद्दू अभी भी दूसरी तरफ बैठा हंस रहा था। अब बड़े टमाटरों ने मदद करने की ठानी। छोटे वाले नीचे उतर गए और बड़े टमाटरों के लिए रास्ता बनाया। एक, दो, तीन, हाँ, और ये बीस। वो मारा! कद्दू हवा में उठ गया। वो चिल्लाया, अरे मुझे नीचे उतारो, मुझे नीचे उतारो। हुर्रे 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 हुर्रे!
इस पृष्ठ पर दो चित्र दिए गए हैं। पहले चित्र में सीसॉ के एक तरफ कद्दू बैठा हुआ है और दूसरी तरफ छोटे टमाटर बैठने की कोशिश कर रहे हैं और दूसरे चित्र में एक तरफ बड़े टमाटर बैठते हैं और दूसरी तरफ कद्दू उछलकर गिरने लगता है। शिक्षकों के लिए निर्देश। बोलचाल की भाषा में पंगा शब्द किसी झगड़े या मुसीबत के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इस शब्द को जानबूझकर इसलिए रखा गया है क्योंकि कुछ ऐसे शब्दों को बोलने में बच्चों को मजा आता है। पृष्ठ Sankhya 113। तुम्हारे हिसाब से कितने छोटे टमाटर मिलकर कद्दू को ऊपर उठा पाएंगे? चींटा बोला, अंदाजा लगाओ। दस, बीस या चालीस? कितने बड़े आम मिलकर कद्दू की बराबरी कर सकते हैं? फिर चींटा बोला, अब अंदाजा लगाओ। इस पृष्ठ पर बीच के हिस्से में दो चित्र दिए गए हैं, जिसमें पहले चित्र में एक सी-सॉ झूले पर एक तरफ कद्दू और दूसरी तरफ आम को दिखाया गया है और उसी के नीचे एक लड़की को दिखाया गया है जो नीचे रखे कद्दू को देख रही है। कितने कद्दू मिलकर सी-सॉ झूले पर तुम्हारी बराबरी कर सकते हैं? अपनी कक्षा में पढ़ने वाले कुछ दोस्तों के नाम बताओ जिनका वजन तुम्हारे अंदाजे से क लगभग तुम्हारे बराबर है, रिक्त स्थान, ख तुमसे Zyada है, रिक्त स्थान, ग तुमसे कम है, रिक्त स्थान। अपने हाथ को सीधा रखते हुए एक हाथ से तुम कितनी किताबें उठा सकते हो? पृष्ठ Sankhya 114। उसके वजन से दुगना। कुंजम्मा के माता-पिता स्वतंत्रता दिवस को एक अलग तरीके से मनाते हैं क्योंकि कुंजम्मा का जन्म इसी दिन हुआ था। वे कुंजम्मा के वजन की दुगनी मिठाई खरीदते हैं और उसे गरीब लोगों में बांट देते हैं। जब कुंजम्मा का जन्म हुआ वो तीन Kilo की थी। आज स्वतंत्रता दिवस है और कुंजम्मा पांच साल की हो गई है। वो अब 28 Kilo की हो गई है। अब अंदाजा लगाकर यह पता लगाओ कि किस साल में कुंजम्मा का वजन कितना था और तब कितनी मिठाई बांटी गई। यहां पर तीन खाने दिए हुए हैं। पहले में कुंजम्मा की Umr लिखी है, दूसरे में कुंजम्मा का वजन और तीसरे में मिठाई की मात्रा लिखी है।
जन्म के समय कुंजम्मा का वजन तीन Kilo, मिठाई की मात्रा तीन जमा तीन बराबर छह Kilo. एक वर्ष की उम्र में कुंजम्मा का वजन नौ Kilo, मिठाई की मात्रा रिक्त स्थान। दो वर्ष की उम्र में कुंजम्मा का वजन रिक्त स्थान, मिठाई की मात्रा तेरह जमा तेरह बराबर छब्बीस Kilo. तीन वर्ष की उम्र में कुंजम्मा का वजन सत्रह Kilo, मिठाई की मात्रा रिक्त स्थान। चार वर्ष की उम्र में कुंजम्मा का वजन रिक्त स्थान, मिठाई की मात्रा रिक्त स्थान। और पाँच वर्ष की उम्र में कुंजम्मा का वजन 28 Kilo, मिठाई की मात्रा रिक्त स्थान। तुम अपने बड़ों से पूछ सकते हो कि दो साल या चार साल के बच्चे का वजन कितना होता होगा। चीटा बोला, अपने वजन का अंदाजा लगाओ। रिक्त स्थान। पृष्ठ Sankhya 115। शुगोतो ने खिचड़ी पकाई। शुगोतो ने रेडियो पर एक नए तरह के पकवान के बारे में सुना। उसने उसे बनाने की कोशिश की। जब उसने इस चीज के बनाने का तरीका लिखना चाहा, तब वो चक्कर में पड़ गया। उसने जो कुछ लिखा वो कुछ ऐसा था। एक, कुकर में दो चम्मच पानी डालो। दो, पानी खौलने पर उसमें डालो चुटकी भर दाल, आधा Kilo लाल मिर्च पाउडर और एक कटोरी नमक। तीन, अब एक चम्मच चावल डालो। चार, दो मटर और आठ गिलास सरसों के दाने डालो। और पाँच, अंत में एक Kilo प्याज डालो। सभी को मिलाओ और पंद्रह मिनट तक उबालो। लेकिन शुगोतो को लगा कि चीजों की मात्रा को लेकर बड़ी भारी गलती हुई है। उसकी मदद करो ताकि खिचड़ी बनाने के लिए वो चीजों की सही मात्रा मिला सके। एक Kilo चावल, आधा Kilo दाल, रिक्त स्थान मटर, रिक्त स्थान पानी, रिक्त स्थान प्याज, रिक्त स्थान नमक, रिक्त स्थान सरसों के दाने और रिक्त स्थान लाल मिर्च पाउडर। इस पृष्ठ पर कुछ चित्र दिए गए हैं जिनमें शुगोतो के साथ-साथ प्याज, मटर और सरसों के दाने के चित्र हैं।
पृष्ठ Sankhya 116 चलो कुछ करते हैं। क, उन चीजों की सूची बनाओ जो तुम्हारे घर खरीदी जाती हैं। पता करो हर एक चीज की कितनी मात्रा एक बार में खरीदी जाती है। ये चीजें चावल, तेल, मिर्च पाउडर, चीनी, दूध, प्याज, अदरक आदि हो सकती हैं। यहां पर दो खाने दिए गए हैं। पहले खाने में लिखा है चीजों के नाम और दूसरे खाने में लिखा है कितनी मात्रा लाई गई। अब आप प्रत्येक खाने में अपने घर में आई चीजों के नाम लिखें और उन्हें कितनी मात्रा में लाया गया ये लिखें। पृष्ठ Sankhya 117 ख, इनके वजन का अंदाजा लगाओ और मिलान करो। इस पृष्ठ पर कुछ चित्र दिए गए हैं, जैसे सूटकेस, गाय, थैला, कुत्ते का छोटा बच्चा, आम और हाथी। इन दिए गए चित्रों को इनके सही वजन से मिलान कीजिए। 10 Kilo, 400 Kilo, एक Kilo से कम, एक हजार Kilo से Zyada, 80 Kilo और दो Kilo. ग, चींटा बोला, अंदाजा लगाओ कि नीचे लिखी चीजों में किसका वजन एक किलोग्राम से Zyada है, किसका वजन एक किलोग्राम से कम है। एक, तुम्हारे स्कूल का बस्ता। दो, एक ज्योमेट्री बॉक्स। तीन, एक ईंट। चार, एक बड़ा कद्दू। और पांच, तुम्हारी चप्पलें। इसी पृष्ठ पर नीचे की तरफ पांच चित्र दिए गए हैं। ये चित्र हैं बैग, ज्योमेट्री बॉक्स, ईंट, कद्दू और चप्पलें। अपनी कक्षा में एक Taraju और एक Kilo का एक Baat लेकर आओ। तोल कर पता लगाओ कि तुम्हारा अंदाजा कितना सही है। पृष्ठ Sankhya 118। घ, Taraju का इस्तेमाल करके बताओ कि इनमें से कौन Zyada Bhari है। एक, एक बोतल या क्रिकेट की गेंद। दो, तुम्हारा जूता या तुम्हारा पेंसिल बॉक्स। तीन, तुम्हारी हिंदी की किताब या Ganit की किताब। और चार, तुम्हारा बस्ता या तुम्हारे दोस्त का बस्ता। यहां पर एक Taraju का चित्र बना है, जिसके एक तरफ एक गेंद और दूसरी तरफ एक बोतल दिखाई गई है। च, एक Kilo मिट्टी या रेत को तोलो। इसे दो थैलियों में बराबर बराबर बांटो। Taraju से तोल कर देखो कि क्या दोनों बराबर हैं। यहां पर एक लड़की Taraju को पकड़े हुए दिखाई गई है और वो Taraju के दोनों पलड़ों में कुछ तोल रही है।
ये थैलियाँ बन गईं तुम्हारे आधे आधे Kilo के बाट। इसका इस्तेमाल करके अपने आसपास की चीजों को तोलो। सूची बनाओ। एक, उन चीजों की जिनका वजन आधा Kilo से कम है। दो, उन चीजों की जिनका वजन आधा Kilo से Zyada है। शिक्षकों के लिए निर्देश। अलग-अलग गतिविधियों से बच्चों को उन चीजों के वजन का अंदाजा लगाने में मदद मिलेगी जिन्हें वो अपने घर या किराने की Dukan पर देखते हैं। जानवरों के वजन का अनुमान लगाना एक मजेदार गतिविधि हो सकती है, जिससे कि उन्हें Zyada भारी चीजों का भी एहसास होगा। शिक्षक कक्षा में एक Taraju जरूर लेकर आएं और सभी बच्चों को स्वयं तोलकर देखने का अवसर दें। पृष्ठ Sankhya 119। बाट और Taraju को देखो। नजदीक की कबाड़ी की Dukan, सब्जी की Dukan और किराने की Dukan पर जाओ। ध्यान से देखो कि वो किस प्रकार के बाट का इस्तेमाल करते हैं। पता लगाओ। एक, कौन सबसे बड़े बाट का इस्तेमाल करता है? दो, कौन सबसे छोटे बाट का इस्तेमाल करता है? क्या तुमने कभी ऐसे Taraju देखे हैं? इस पृष्ठ पर चार चित्रों की मदद से अलग-अलग तराजुओं को दर्शाया गया है। पहले में हाथ से तोलने वाला Taraju है, दूसरे में बाट से तोलने वाला है, तीसरे में डिजिटल Taraju है और चौथे में दो पलड़ों वाला Taraju दिखाया गया है। तुम्हें किस Dukan में नीचे दिखाए गए बाट मिलेंगे? दोस्तों से बातचीत करो। इस पृष्ठ के अंतिम हिस्से में तीन बाट दिखाए गए हैं। पहला है 10 Kilo का बाट, दूसरा 2 Kilo का बाट और तीसरा 500 ग्राम यानी आधा Kilo का बाट। इसी के साथ आठवां पाठ कौन किससे भारी यहीं समाप्त होता है। स्वर प्रवीण शर्मा, तकनीकी समन्वयक बटिलेंग लिंगदोह, ध्वनियांकन मयंक कुमार, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन और निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.